रोहनी कोट के सूट आउट मामले में एक बड़ा खुलाशा हुआ है दिल्ली पुलिस के सुत्रों की माने तो इस पूरे सूट आउट की साजी स्तिहार जेल के में पंद गेंगेश्टर सुनील और तिलू दाजबुर्या ने जेल से बेट कर ही रची थी पुलिस के सुत्रों के माने तो गेंगेश्टर टिलू सूट आउट के पहले और सूट आउट के बाद लगातार सभी बदमाशों के संप्रक में था सुत्रों के माने तो वो इंटरनेट कॉलिंग के जरिये हमलावरों के संप्रक में था जेल के अंदर से ही वो लगातार हमलावरों से पूछ रहा था कि कितनी देर में कोर्ट पहुंच जाओगे इतना है नहीं वो उनकी लाइव लोकेशन भी ले रहा था गिरफतार हुए वो मंग और विने से भी इंटरनेट कोलिंग के जरिये संप्रक में था पुलिस के सुत्रों का कहना है कि जब टिलू को कोलिंग के दोरान ये पता चला कि दोनों हमलावर कोट रूम के अंदर ही है तो उसे इस बात का अंदेशा हो गया था कि अगर गोगी को मारने में हमलावर सफल रहे तो उनका बचना मुस्किल है इसी वज़े से उसने उमंग और विने को इंटरनेट कोलिंग के जरिये संप्रक करिये पुछा कि तुम कहा हो तो उनों ने बताया कि हम पार्किंग में खड़े हैं तब ही टिल्लू बोला कि तुम दोनों वहां से तुरंत निकल जाओ और गोली चलने के बाद दोनों फरार हो गए जांच के तुरान पुलिस को एक फोटो बे मिली जिसमें टिल्लू वीडियो कॉल पर उस सूटर के साथ बात कर रहा है जो इस सूट आउट में पुलिस की गोली से मारा गया इस पूरे सूट आउट के बाद एक बात तो शाफ है कि सुरक्षा में एक बड़ी चूक हुई है एक गेंगश्टर आसानी से तिहाड में बेट कर पूरा सूट आउट ना सिर्फ पलान करता है बलकि उसे अंजाम भी दे देता है ऐसा नहीं है कि ये तिहाड से कोई पहला मामला शामने आया है जिसमें गेंगश्टर फोन का इस्तमाल कर रहे हैं इससे पहले भी मामले शामने आते रहे हैं लेकिन जेल परसासनीस पर लगाम लगाने में क्यों नाकाम है ये कोई नहीं जानता है